नमस्कार। आज मैं आप सबके समकक्ष प्रस्तुत हुआ हूँ एक विषय लेके। विषय है आज के दिल्ली में या और कहीं किसी भी शहर में स्कूल, विद्यालय, इन सब में जो फेस्टिवल या पिकनिक ये सब मनाते हैं, उन, उस विषय पे, उस विषय पे लेके मैं प्रस्तुत हुआ हूँ कि ये लोग पैसे तो ले लेते हैं कि भैया पिकनिक जाने के लिए हमें इतने पैसे चाहिए, लेकिन उसके लिए उसके लिए ये रिस्पॉन्स नहीं लेते। बोलते हैं हमारी कोई गारंटी नहीं है, आप लिख के दे दो कि मैं पेरेंट्स माता पिता अपनी मर्ज़ी से भेज रहे हैं बच्चे को और साइन कराते हैं। हाँ, मैं उन सभी माताओं और पिताओं से बोल रहा हूँ कि अपने बच्चे को अगर आप कहीं स्कूल में भेज रहे हैं तो अपनी रिस्पॉन्स पे भेजिए, क्योंकि स्कूल वालों की गारंटी नहीं है। मैं, मेरे बच्चे स्वयं शिखादीप विद्यालय में पढ़ते हैं, जो कि इकतीस तारीख को इनका पिकनिक है। मैं गया, इसके बारे में बोला, हम के हमने कहा मैम ये बताइए आप कैसे, अगर आप भेज रहे हैं तो रिस्पॉन्स आपकी होनी चाहिए, अगर नहीं आप रिस्पॉन्स लेते हैं तो ऐसी आप ऐसा प्रोग्राम क्यों रखते हैं? पिकनिक ये सब क्यों ज़रूरी है? पढ़ाई के नाम पे कुछ नहीं, सुविधा के नाम पे स्कूलों में आज के डेट में विद्यालय में कोई चीज़ नहीं है। अगर सुरक्षा के नाम से देखा जाए तो जो लोकल एरिया में स्कूल है वहाँ पे एक गार्ड भी नहीं है स्कूलों में। ये हम दिल्ली सरकार से निवेदन करते हैं कि इस चीज़ को किया जाए। स्कूलों के यहाँ कम से कम एक बैंक, एक एटीएम पे गनर, गन पे गन वाले गार्ड रखे जाते हैं, एक एटीएम पे गन, यानी पैसे की कीमत है, इंसान की ज़िंदगी की कीमत नहीं है।
बच्चों की नहीं।
आज स्कूल में, किसी भी स्कूल में आप, मैं विकास नगर की बात करता हूँ, विकास नगर में किसी भी स्कूल में अगर स्कूल के सामने गार्ड है तो वो गनर हो तो मैं जानूँ, कल के लिए कोई वारदात हो जाए तब तो ये बोलेंगे भैया मैं क्या, कम से कम गनर तो होना चाहिए, सुविधाएँ तो होनी चाहिए, सिक्योरिटी तो होना चाहिए। हम दिल्ली सरकार केजरीवाल से पर्सनल बोल रहे हैं कि केजरीवाल जी हमारे मुख्यमंत्री हैं दिल्ली के, उन्हें वो इस चीज़ पे करें। स्कूल और एजुकेशन पे ज़्यादा ये बोलते हैं, इसलिए मैं इनसे बोल रहा हूँ कि हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी आप इस चीज़ को देखिए कि ऐसे कितने स्कूल, ऐसे कितने विद्यालय खुले हुए हैं जिनका शायद नाम भी आपको पता नहीं होगा। विकास नगर में हर हर गली, दूसरे तीसरे गली में एक स्कूल आपको मिल जाएगा। वो कैसे चल रहा है, कहाँ से चल रहा है, अब आप देखिए।
तो मैं तो सुबह गया, इसलिए हमने कहा आज मैं फेसबुक पे इस चीज़ को डालूँगा। और एक चीज़ और कि स्कूलों में प्राइवेट वैन वैन में आठ बच्चे, दस बच्चे बैठा सकते हो। बीस बीस, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस बच्चे ठूस ठूस के बैठाते हैं प्राइवेट वैन में। कल के लिए आग लगती है, एक्सीडेंट होता है तो इसके लिए भी सरकार कभी आवाज़ नहीं उठाएगी। केजरीवाल हर जी, हर चीज़ पे आप आवाज़ उठाते हैं तो इस पे भी उठाइए कि वो प्राइवेट वैन बंद करवाइए, प्राइवेट गाड़ियाँ जो स्कूल में लगी हैं बंद कराइए, उनका आप जो है इंश्योरेंस देखिए, पोल्यूशन देखिए, उनकी कागज़ देखिए, है भी कि नहीं है, ऐसे ही चला रहे हैं। ड्राइवरों के पास कितने ऐसे ड्राइवर हैं जिनके पास लाइसेंस तक नहीं है। तो इसलिए हम उन सभी माताओं और पिताओं को बोल रहा हूँ कि आप लोग का जिम्मे, आप लोगों की ज़िम्मेदारी है, क्योंकि स्कूल वालों ने साफ़ बोल दिया है कि भैया मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है। ऐसी कानून स्कूल वालों के लिए सरकार बना दिया है कि आप एक एक एनओसी पे लिखवा लिया कीजिए, ख़त्म मैटर आपका, चाहे कुछ भी हो बच्चों के साथ। तो माननीय लोग, आप आप सब पढ़ा रहे हैं अपने बच्चों को, उनकी ज़िंदगी बना रहे हैं, तो उनके बारे में सोचिए। ऐसे ही ये नहीं कि आप स्कूल में ठूस के भर दो, किसी भी वैन में भर दो। आप अगर नहीं कर सकते स्वयं ले जाओ, स्कूल में पहुंचाओ, या तो उस वैन के ऊपर एक्शन लो कि हमने इस वैन में इतने बच्चे से ऊपर अगर बैठा हुआ मिला तो मैं आपके ऊपर कंप्लेन करूंगा। इसके लिए हमारे दिल्ली पुलिस को भी साथ देना चाहिए, इसके लिए हमारे दिल्ली पुलिस के ट्रैफिक पुलिस जो है उनको भी साथ देना चाहिए, लेकिन वो कोई भी नहीं बोलता। और ये रॉन्ग में रॉन्ग जो दिल्ली के वैन वाले हैं स्कूल में लगा रखे हैं, रॉन्ग साइड लेके भागते रहते हैं। इनको अगर यू टर्न लेना है, यू टर्न नहीं लेंगे और रॉन्ग लेके रेड लाइट पे पहुंच जाएंगे, भले से एक्सीडेंट हो जाए। तो अगर आपको प्रूफ चाहिए, सबूत चाहिए, तो मैं जनकपुरी में रहता हूँ, वहाँ पे मैं दिखा दूंगा। जनकपुरी में जिस जगह मैं काम करता हूँ वहाँ पे मैं आप सबके सामने क्लिप भी भेज सकता हूँ, कितने बंदे बैठाते हैं, कितने बच्चों को ये लोग स्कूल में बैठाते हैं। तो हमारे इस वीडियो को आप लोग देखिए, पूरी देखिए। इसलिए आप सबको ये हित के लिए, सभी तो राजनीति के लिए बोल जाते हैं, सबके लिए बोलते हैं, लेकिन इसलिए कोई नहीं बोलता। और मेरे इस वीडियो को देखिए, पूरा सुनिए, फिर बोलिए जय श्री राम, वंदे मातरम।